स्वागत है आपका आज के एपिसोड में। चलिए शुरुआत करते हैं पिछले अभ्यास प्रश्न के साथ। प्रश्न था, हाल ही में निम्नलिखित में से किसके द्वारा आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अधिनियम 2024 पारित किया गया? ए यूरोपीय संघ, बी भारत, सी चीन, डी संयुक्त राज्य अमेरिका। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प ए यूरोपीय संघ। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अधिनियम 2024 हाल ही में यूरोपीय संघ की संसद ने लगभग तीन वर्षों के विचार विमर्श के बाद आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अधिनियम को मंजूरी दे दी। यूरोपीय संघ यानी ईयू आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस अधिनियम पहला प्रमुख नियामक अधिनियम है। इसका उद्देश्य सीधे तौर पर कृत्रिम बुद्धिमत्ता यानी एआई के व्यवसायीकरण से उत्पन्न जोखिमों से निपटना है। अतः विकल्प ए सही है। तो चलिए शुरुआत करते हैं आज के एपिसोड की पहले प्रश्न के साथ। वन अधिकार अधिनियम 2006 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे वन में रहने वाले अनुसूचित जनजातियों और अन्य पारंपरिक वन निवासियों को वन अधिकारों तथा वन भूमि पर कब्जे को मान्यता देने के लिए लागू किया गया था। दो, वन अधिकारों का दावा उन व्यक्तियों या समुदायों द्वारा किया जा सकता है जो कम से कम तीन पीढ़ियों यानी पचहत्तर वर्ष से अपनी आजीविका के लिए वन भूमि में निवास कर रहे हैं। उपर्युक्त में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी, एक और दो दोनों। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। वन अधिकार अधिनियम 2006 इसे वन में रहने वाली अनुसूचित जनजातियों और अन्य पारंपरिक वन निवासियों को वन अधिकारों तथा वन भूमि पर कब्जे को मान्यता देने के लिए लागू किया गया था। अतः कथन एक सही है। वन अधिकारों का दावा उन व्यक्तियों या समुदायों द्वारा किया जा सकता है जो 13 दिसंबर 2005 से पहले कम से कम तीन पीढ़ियों यानी 75 वर्ष से अपनी आजीविका के लिए वन भूमि में निवास कर रहे हैं। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, UMANG App के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह भारत सरकार का एकल, एकीकृत, सुरक्षित मल्टी चैनल मल्टी प्लेटफॉर्म बहुभाषी मल्टी सर्विस मोबाइल ऐप है। दो, UMANG App को राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन यानी एनईजीडी इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा विकसित किया गया था। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। UMANG app, Umang mobile app यानी unified mobile application for new age governance Bharat सरकार का एकल, एकीकृत, सुरक्षित, मल्टी चैनल मल्टी प्लेटफॉर्म बहुभाषी मल्टी सर्विस मोबाइल ऐप है। अतः कथन एक सही है।
UMANG App को राष्ट्रीय ई गवर्नेंस डिवीजन यानी एनईजीडी, इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्रालय द्वारा विकसित किया गया है। अतः कथन दो सही है। अगला प्रश्न है, प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसे कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय यानी एमएसडीई के मार्गदर्शन में राष्ट्रीय कौशल विकास निगम यानी एनएसडीसी द्वारा कार्यान्वित किया जाता है। दो, पीएमकेवीवाई 3.0 के तहत मांग आपूर्ति के अंतराल को पाटने के लिए नए युग और उद्योग 4.0 में नौकरी की भूमिका के क्षेत्रों में कौशल विकसित करने पर जोर दिया गया है। तीन, पीएमकेवीवाई 3.0 को केंद्र सरकार की एजेंसियों के लिए अधिक जिम्मेदारियों के साथ अधिक केंद्रीकृत संरचना में लागू किया जाएगा। उपर्युक्त कथनों में से कितने सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। प्रधानमंत्री कौशल विकास योजना, इसे कौशल विकास और उद्यमिता मंत्रालय यानी एमएसडीई के मार्गदर्शन में राष्ट्रीय कौशल विकास निगम यानी एनएसडीसी द्वारा कार्यान्वित किया जाता है। अतः कथन एक सही है। पीएमकेवीवाई 3.0 के तहत मांग आपूर्ति के अंतराल को पाटने के लिए नए युग और उद्योग 4.0 में नौकरी की भूमिका के क्षेत्रों में कौशल विकसित करने पर जोर दिया गया है, जिससे इसे अधिक प्रशिक्षु एवं शिक्षार्थी केंद्रित बनाया जा सके। अतः कथन दो सही है। पीएमकेवीवाई 3.0 को राज्यों या केंद्र शासित प्रदेशों तथा जिलों से समर्थन और उन्हें दी गई अधिक जिम्मेदारियों के साथ ज्यादा विकेंद्रीकृत संरचना में लागू किया जाएगा। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, National Intelligence Grid यानी N A T G R I D के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, यह भारत सरकार के मुख्य सुरक्षा अभिकरणों के डेटाबेस को जोड़ने वाले एक एकीकृत इंटेलिजेंस ग्रिड के रूप में कार्य करता है। दो, घटनाओं के स्पष्ट समझ और संदिग्धों पर नजर रखने के लिए बड़ी मात्रा में उत्पन्न डेटा का विश्लेषण करने के लिए बिग डेटा एनालिटिक्स का उपयोग किया जाता है। तीन, एंड टू एंड इंक्रिप्शन के कारण उचित प्राधिकरण और प्रमाणीकरण पूरा होने पर ही डेटा तक पहुंच प्राप्त की जा सकती है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। National Intelligence Grid यह भारत सरकार के मुख्य सुरक्षा अभिकरणों के डेटाबेस को जोड़ने वाले एक एकीकृत इंटेलिजेंस ग्रिड के रूप में कार्य करता है। अतः कथन एक सही है। घटनाओं के स्पष्ट समझ और संदिग्धों पर नजर रखने के लिए बड़ी मात्रा में उत्पन्न डेटा का विश्लेषण करने के लिए बिग डेटा एनालिटिक्स का उपयोग किया जाता है। अतः कथन दो सही है। एंड टू एंड एन्क्रिप्शन के कारण उचित प्राधिकरण और प्रमाणीकरण पूरा होने पर ही डेटा तक पहुंच प्राप्त की जा सकती है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, सीईसी और ईसी का चयन एक पैनल की सिफारिश पर किया जाता है, जिसमें प्रधानमंत्री, एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री एवं विपक्ष के नेता या लोकसभा में सबसे बड़े विपक्षी दल के नेता शामिल होते हैं।
दो, इस समिति में कोई पद रिक्त होने पर भी चयन समिति की सिफारिशें मान्य होती हैं। तीन, विधि एवं न्याय मंत्री की अध्यक्षता वाली एक खोज समिति चयन समिति को नामों का एक पैनल प्रस्तावित करती है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। मुख्य निर्वाचन आयुक्त यानी सीईसी और निर्वाचन आयुक्त यानी ईसी। सीईसी और ईसी का चयन एक पैनल की सिफारिश पर किया जाता है, जिसमें प्रधानमंत्री, एक केंद्रीय कैबिनेट मंत्री एवं विपक्ष के नेता या लोकसभा में सबसे बड़े विपक्षी दल के नेता शामिल होते हैं। अतः कथन एक सही है। इस समिति में कोई पद रिक्त होने पर भी चयन समिति की सिफारिशें मान्य होती हैं। अतः कथन दो सही है। कैबिनेट सचिव की अध्यक्षता वाली एक खोज समिति चयन समिति को नामों का एक पैनल प्रस्तावित करती है। अतः कथन तीन सही नहीं है। अगला प्रश्न है, सहायक प्रजनन तकनीक के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, इसमें शरीर के बाहर शुक्राणु या अंडे की कोशिकाओं में हेरफेर करके और परिणामी भ्रूण को महिला की प्रजनन प्रणाली में स्थानांतरित करके गर्भावस्था प्राप्त करने के सभी तरीके शामिल हैं। दो, हालांकि इसमें शुक्राणु दान और इन विट्रो फर्टिलाइजेशन यानी आईवीएफ शामिल हैं, इसमें गर्भकालीन सरोगेसी शामिल नहीं है। तीन, इसे स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी विनियम 2023 के तहत विनियमित किया जाता है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प बी केवल दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। सहायक प्रजनन तकनीक, इसमें शरीर के बाहर शुक्राणु या अंडे की कोशिकाओं में हेरफेर करके और परिणामी भ्रूण को महिला की प्रजनन प्रणाली में स्थानांतरित करके गर्भावस्था प्राप्त करने के सभी तरीके शामिल हैं। अतः कथन एक सही है। इसमें शामिल है शुक्राणुदान, इन विट्रो फर्टिलाइजेशन यानी आईवीएफ, जहां शुक्राणु को प्रयोगशाला में निषेचित किया जाता है, और गर्भकालीन सरोगेसी, बच्चा जैविक रूप से सरोगेट से संबंधित नहीं है। अतः कथन दो सही नहीं है। इसे स्वास्थ्य और परिवार कल्याण मंत्रालय द्वारा जारी सहायक प्रजनन प्रौद्योगिकी विनियम 2023 के तहत विनियमित किया जाता है। अतः कथन तीन सही है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Hedge fund अपने निवेशकों हेतु अधिक रिटर्न की तलाश में अधिक आक्रामक निवेश रणनीतियों को नियोजित करने के लिए प्रसिद्ध है। दो, Hedge fund निजी निवेश है जो केवल मान्यता प्राप्त निवेशकों के लिए उपलब्ध है। तीन, Hedge fund में म्यूचुअल फंड के समान ही मूल एकत्रित निधि संरचना होती है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प सी सभी तीन। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Hedge fund Hedge fund अपने निवेशकों हेतु अधिक रिटर्न की तलाश में अधिक आक्रामक निवेश रणनीतियों को नियोजित करने के लिए प्रसिद्ध है। अतः कथन एक सही है। Hedge fund निजी निवेश है जो केवल मान्यता प्राप्त निवेशकों के लिए उपलब्ध है। अतः कथन दो सही है। Hedge fund में म्यूचुअल फंड के समान ही मूल एकत्रित निधि संरचना होती है। अतः कथन तीन सही है।
अगला प्रश्न है, Short selling के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, Short selling वह प्रक्रिया है जिसमें एक निवेशक किसी स्टॉक अथवा प्रतिभूति को उधार लेता है। दो, भारत के नियम कम बिक्री की अनुमति देते हैं, लेकिन वित्तीय अधिकारियों को व्यापारियों के ऑर्डर के समय कम बिक्री की पहचान करने की आवश्यकता होती है। उपर्युक्त कथनों में से कौन सा या कौन से सही नहीं है या नहीं है? ए केवल एक, बी केवल दो, सी एक और दो दोनों, डी न तो एक और न ही दो। इस प्रश्न का सही उत्तर है विकल्प डी, न तो एक और न ही दो। चलिए देखते हैं इसके विश्लेषण को। Short selling. Short selling वह प्रक्रिया है जिसमें एक निवेशक किसी स्टॉक अथवा प्रतिभूति को उधार लेता है तथा उसका विक्रय खुले बाजार में करता है। अतः कथन एक सही है। यह भविष्य में कीमत में संभावित गिरावट का अनुमान लगाते हुए बाद में उसी परिसंपत्ति को कम कीमत पर पुनर्खरीद करने का लक्ष्य रखता है। भारत के नियम Short selling की अनुमति देते हैं, लेकिन वित्तीय अधिकारियों को व्यापारियों के ऑर्डर के समय Short selling की पहचान करने की आवश्यकता होती है। अतः कथन दो सही है। तो चलिए अंत में देखते हैं आज के अभ्यास प्रश्न को। दिव्यांगजन अधिकार अधिनियम 2016 के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। एक, दिव्यांग वह व्यक्ति है जो ऐसे दीर्घकालिक अपंगता अथवा अक्षमता रखता है। दो, दिव्यांगता के मौजूदा सात प्रकारों को बढ़ाकर 21 कर दिया गया है। तीन, यह अधिनियम भारत द्वारा हस्ताक्षरित दिव्यांगजन अधिकार पर संयुक्त राष्ट्र अभिसमय यानी UNCRPD के दायित्वों के अनुरूप है। उपर्युक्त में से कितने कथन सही हैं? ए केवल एक, बी केवल दो, सी सभी तीन, डी इनमें से कोई भी नहीं। इस प्रश्न का उत्तर कमेंट बॉक्स में जरूर दें। आज के लिए बस इतना ही। धन्यवाद। डियर व्यूअर्स, अपने एग्जाम की तैयारी को और बेहतर करने के लिए हमारे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना न भूलें।